Hello friends, welcome to HP Study Hub. I hope you all are doing well. Today is 21 November. तो चलिए देखते हैं 21 नवंबर के करंट अफेयर और Static GK के टॉप 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके आने वाले किसी भी एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बिफोर we going, अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो HP Study Hub को सब्सक्राइब करें ताकि इस चैनल से रिलेटेड कोई भी वीडियो और नोटिफिकेशन को आप मिस ना करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस लेक्चर को। क्वेश्चन नंबर वन, भारतीय रिजर्व बैंक के नव नवोन्मेषण केंद्र का पहला चेयरपर्सन किसे नियुक्त किया गया है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के इनोवेशन हब का जो फर्स्ट चेयरपर्सन है वो कौन है? आपके ऑप्शन है Kris Gopal Krishnan, option B Rahul Sachdeva, option C Urjit Patel या फिर ऑप्शन डी विमल जलान। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा क्वेश्चन नंबर वन का option A, Kris Gopal Krishnan जो है वो फर्स्ट चेयरपर्सन बने हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के इनोवेशन हब के। और ये जो गोपाल कृष्णन है ये इससे पहले को फाउंडर रह चुके हैं और साथ में चेयरपर्सन चेयरमैन भी रह चुके हैं इन्फोसिस कंपनी के। ठीक है, और केंद्र बैंक ने अगस्त में रिजर्व बैंक ने जो है हमारे केंद्रीय बैंक जो है हमारे इंडिया के यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, उसने इनोवेशन केंद्र सेटअप करने की बात की थी अगस्त महीने में 2020 में। ठीक है फ्रेंड्स, तो उसके मद्देनजर करते हुए हाल ही में एक इनोवेशन हब सेटअप की है और इसका जो मेन ऑब्जेक्टिव होगा वो होगा ताकि इस इनोवेशन हब के जरिए टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर फाइनेंशियल सेक्टर में इनोवेशन को प्रोत्साहन देना तथा तेजी से नव प्रवर्तन के लिए वातावरण को सृजन करना। ठीक है, तो इस ऑब्जेक्टिव के साथ जो सेटअप किया गया फर्स्ट इनोवेशन हब, ताकि आपका फाइनेंशियल सेक्टर में भी टेक्नोलॉजी को जो है उसको उस टेक्नोलॉजी का भी प्रयोग किया जा सके for the betterment for financial sector. ठीक है, तो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसे याद रखें। तो क्रिस गोपाल कृष्णन होंगे फर्स्ट चेयरमैन आरबीआई के इनोवेशन हब सेंटर के। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करूं क्वेश्चन नंबर टू, अमेरिका के किस पूर्व राष्ट्रपति ने हाल ही में ए प्रोमिस्ड लैंड किताब का विमोचन किया? आपके option A William Clinton, option B George Herbert Walker Bush या फिर ऑप्शन सी बराक ओबामा और final option option D George Walker Bush. तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी। तो हाल ही में अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति बराक ओबामा ने अपनी किताब अ प्रोमिस्ड लैंड में भारत के पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह की जमकर तारीफ की है। आपको बता दें कि बराक ओबामा वर्ष 2009 से 2017 तक अमेरिका के राष्ट्रपति रहे थे। उनके पहले कार्यकाल में कार्यकाल में भारत में डॉक्टर मनमोहन सिंह के नेतृत्व में यूपीए सत्ता में थी और ए प्रोमिस लैंड में उन्होंने उन पलों का भी जिक्र किया है जो उन्होंने पूर्व राष्ट्र प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह के साथ बिताए। उन्होंने इसमें भी उनकी एक शालीन छवि का भी तारीफ की है। तो फ्रेंड्स, रिसेंटली एक बुक लॉन्च की है जिसमें आपके हमारे former prime minister doctor Manmohan Singh की खूब तारीफ की है American former president Barack Obama ने। ठीक है, और उस बुक का नाम आपने याद रखना है अ प्रोमिस लैंड, आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, प्रेजेंट में हाल जो अमेरिका के राष्ट्रपति वो है डोनाल्ड ट्रंप और रिसेंटली जो अभी नए यानी कि ट्वेंटी ट्वेंटी जो कि शपथ लेंगे जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी में, ट्वेंटी ट्वेंटी वन में, वो होंगे न्यू राष्ट्रपति, यानी कि 46 नंबर के राष्ट्रपति होंगे अमेरिका के, वो होंगे जॉन बाइडन। वो अभी वो नाम भी आप याद रखें, जॉन बाइडन होंगे अमेरिका के 46 नंबर के प्रेसिडेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करें क्वेश्चन नंबर थर्ड, हाल ही में किस राज्य सरकार ने गाँव के संरक्षण के लिए गो कैबिनेट के गठन का फैसला लिया है? आपके option A Bihar, option B Madhya Pradesh, option C Rajasthan या फिर ऑप्शन डी झारखंड। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर थर्ड का वो होगा आपका मध्य प्रदेश, यानी कि option B is the right answer. तो मध्य प्रदेश सरकार ने मध्य प्रदेश सरकार ने गाँव के संरक्षण के लिए गो कैबिनेट के गठन का फैसला लिया है। इस कैबिनेट की पहली बैठक यानी कि 22 नवंबर 2020 को गोपाष्टमी पर दोपहर 12 बजे राज्य के आगर मालवा में बनाए गए गो अभ्यारण्य में आयोजित की जाएगी। और गो कैबिनेट में सिक्स विभागों को शामिल किया गया है और वो विभाग आपके गाँव के संरक्षण को लेकर सभी विभाग सामूहिक रूप से इसका फैसला लेंगे। और वो डिपार्टमेंट होंगे आपके पशुपालन, वन, पंचायत और ग्रामीण विकास, राजस्व, गृह और किसान कल्याण विभाग। और गो कैबिनेट में ये सारे आपके सिक्स डिपार्टमेंट जो शामिल होंगे। वंस अगेन रिपीट करता हूँ, पशुपालन, वन, पंचायत एवं ग्रामीण विकास, रा, राजस्व, गृह और किसान कल्याण विभाग। ठीक है, तो ये सब तीनों आपके छह विभाग मिलकर बनाएंगे गो कैबिनेट को। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और मध्य प्रदेश सरकार ने अभी हाल में फैसला लिया है। नेक्स्ट बात करें क्वेश्चन नंबर फोर, फीफा ने किस देश में होने वाले अंडर 17 महिला विश्व कप को कोविड नाइन्टीन के कारण स्थगित कर दिया है? आपके option A Nepal, option B चीन, ऑप्शन सी रूस या फिर ऑप्शन डी भारत। और इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी इंडिया। तो फुटबॉल की वैश्विक संस्था फीफा, ठीक है, जो फुटबॉल को वर्ल्ड लेवल पे चलाती है वो चलते है कि फीफा। ठीक है, जैसे क्रिकेट को चलाता है आईसीसी, वैसे ही फीफा चलाती है। और फीफा के जो प्रेजेंट आपको हेडक्वार्टर मिलेंगे वो मिलेंगे आपको स्विट्जरलैंड में। और इसके प्रेजेंट में जो चेयरमैन है वो है Gianni, G A N N I, Gianni Infantino. ठीक है, ये जो है इन्फेंटिनो, ये इसके प्रेजेंट में चेयरपर्सन है, इसके हेडक्वार्टर है स्विट्जरलैंड में। तो हाल ही में फुटबॉल की वैश्विक संस्था फीफा ने कोविड नाइन्टीन महामारी के चलते भारत में खेले जाने वाले अंडर 17 महिला विश्व कप को रद्द कर दिया है। कोरोना वायरस के कारण इस टूर्नामेंट को 2021 के लिए स्थगित किया गया था और यह फैसला फीफा परिषद के उस ब्यूरो द्वारा लिया गया जिन्होंने मौजूदा कोविड नाइन्टीन महामारी के वैश्विक फुटबॉल पर पड़ रहे असर का आकलन किया आकलन किया। तो भारत अब 2022 में फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप को विश्व विश्व कप और कोस्टारिका 2022 अंडर 20 महिला विश्व कप की मेजबानी करेगा। तो जो कोस्टारिका जो है ये आपका 2022 में अंडर 20 महिला विश्व कप की मेजबानी करेगा और इंडिया करेगा अंडर 17 महिला विश्व कप की मेजबानी 2022 में। ठीक है, आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसे याद रखें।
नेक्स्ट क्वेश्चन बात करें क्वेश्चन नंबर पाँच, भारतीय रिजर्व बैंक ने हाल ही में पंजाब नेशनल बैंक पर कितने करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? आपके ऑप्शन ए पाँच करोड़ रुपए, ऑप्शन बी तीन करोड़ रुपए, ऑप्शन सी एक करोड़ रुपए या फिर ऑप्शन डी चार करोड़ रुपए। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी। तो हाल ही में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने पंजाब नेशनल बैंक पर भुगतान और निपटान प्रणाली एक्ट अधिनियम 2007 का उल्लंघन किए जाने के कारण एक करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है। ये जुर्माना नियमों को नहीं मानने पर लगता है, इससे ग्राहकों पर कोई असर नहीं पड़ता है, लेकिन बैंकों की सर्विस मान्य रहती है। ठीक है, पंजाब नेशनल बैंक अप्रैल 2010 से भारत के बैंकिंग नियामक से पूर्ण अनुमोदन अथवा बिना प्राधिकरण मंजूरी के Druk PNB bank limited Bhutan के साथ एक द्विपक्षीय एटीएम शेयरिंग व्यवस्था का संचालन कर रहा था। ठीक है, तो इसका उल्लंघन करने पे recently Reserve Bank of India ने यहाँ पर आपके पंजाब नेशनल बैंक को एक करोड़ रुपए जुर्माना लगाया है। ठीक फ्रेंड्स, और प्रेजेंट में आरबीआई के फ्रेंड्स गवर्नर है वो आपके शक्तिकांत दास। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करो question number six, again important question, Swaran Singh समिति ने किसकी सलाह दी है? तो आपको गिवन ऑप्शन दिए चार, इसमें से आपने बताना है इन गिवन ऑप्शन में से कौन सी जो रिकमेंडेशन थी वो दी थी स्वर्ण सिंह समिति ने, कमेटी ने। आपके ऑप्शन ए राज्य स्तरीय चुनाव आयोगों का संविधान, ऑप्शन बी पंचायती राज में सुधार, ऑप्शन सी भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों को शामिल करना, या फिर ऑप्शन डी हिमालय और प्रायद्वीपीय नदियों का अंत क्रिया। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी बार एग्जाम्स में भी पूछा गया है। तो भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों को शामिल करने की जो रिकमेंडेशन थी वो दी गई थी सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी द्वारा। और उन्नीस सौ छिहत्तर में कांग्रेस पार्टी के आंतरिक आपातकाल के संचालन के दौरान मौलिक कर्तव्यों, आवश्यकता और आवश्यकता के बारे में सिफारिशें करने के लिए सरदार स्वर्ण सिंह समिति की स्थापना की। इसे, इससे, इसने जोर दिया कि नागरिकों को सचेत होना चाहिए, चाहिए कि अधिकारों के अलावा, ठीक है, नागरिकों को सचेत होना चाहिए कि अधिकारों के अलावा उनके पास भी कुछ कर्तव्य हैं। केंद्र सरकार ने इन सिफारिशों को स्वीकार कर लिया और उन्नीस सौ छिहत्तर में बतालीसवें संशोधन अधिनियम को अधिनियमित किया और इस संशोधन में भारत के में जोड़ा गया, यानी कि भाग आपका फोर ए, ठीक है, भाग फोर ए कार्ड किया जिसमें आपका मौलिक कर्तव्यों की बात हुई है, यानी कि मॉरल ड्यूटीज़ की। तो फ्रेंड्स आपने मुझे बताना है आज का फर्स्ट क्वेश्चन कि how many moral duties in our constitution, ठीक है, तो हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन में कितनी मॉरल ड्यूटीज़ की बात की है। नेक्स्ट की बात करें क्वेश्चन नंबर सेवन, लेटराइट मृदा का निर्माण किस प्रकार होता है? ठीक है, आपने मुझे बताना लेटराइट जो सोइल होती है उसका निर्माण किस प्रकार होता है। ऑप्शन ए लीचिंग के द्वारा, ऑप्शन बी अपरदन के द्वारा, ऑप्शन सी उपजाऊ नदी सिल्ट के निष्पेक्षण के कारण, या फिर ऑप्शन डी आग्नेय चट्टानों के यांत्रिक अपक्षय के कारण। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए।
तो लीचिंग के द्वारा फ्रेंड्स जो है लेटराइट मिट्टी का निर्माण होता है। तो लीचिंग प्रक्रिया में क्या होता है फ्रेंड्स, आपका इस प्रोसेस में नदियों में अपने साथ उपजाऊ मृदा बहाकर ले जाती है और समतल मैदानों में मृदा का निष्पक्ष कर देती है। तो जब भी फ्रेंड्स बारिश में या फिर आपकी नदी अपने साथ जो मिट्टी लाती है, ठीक है, उस मिट्टी में उस प्रोसेस को बोलते हैं आपका लीचिंग, और उससे मिट्टी जो नीचे आती है समतल वाले एरिया, प्लेन एरिया में, उससे जो था आपका लेटराइट मिट्टी का निर्माण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करें क्वेश्चन नंबर एट, वखान कॉरिडोर किन दो देशों के बीच थल सीमा का निर्माण करता है? आपके ऑप्शन है अफगानिस्तान व तजाकिस्तान, ऑप्शन बी अफगानिस्तान व उज्बेकिस्तान, ऑप्शन सी अफगानिस्तान व किर्गिस्तान, या फिर ऑप्शन डी अफगानिस्तान व चाइना। तो इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन डी, यानी कि जो आपका वखान कॉरिडोर है वो आपका बाउंड्री बनाता है बिटवीन अफगानिस्तान एंड चीन, ठीक है। तो वखान कॉरिडोर साढ़े तीन सौ किलोमीटर लंबी व तेरह से पैंसठ किलोमीटर चौड़ी पट्टी है और ये अफगानिस्तान के उत्तरी पूर्व प्रांत से चीन तक जाती है और ये तजाकिस्तान और पाकिस्तान को अलग भी करती है। तो फ्रेंड्स अगर आपको थोड़े मैप के जरिए समझाऊं, ठीक है, तो फॉर एग्जांपल ये रहा आपका इंडिया का नॉर्दर्न पार्ट, ठीक है, और ये रहा आपका पीओके यानी कि कश्मीर का वाला पार्ट, और यहाँ पे आता है उसके बाद आपका पाकिस्तान, ठीक है, यहाँ पे आपका अफगानिस्तान, और यहाँ पे आता है आपका तजाकिस्तान इस वाले रीजन में, और यहाँ पे ये जो सारी बाउंड्री करता करता है आपका चाइना, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये जो यहाँ पे कॉरिडोर है यहाँ पर, ठीक है, जो कि आपका बाउंड्री बनाता है बिटवीन अफगानिस्तान एंड चाइना के बीच में जाने का, ठीक है, अफगानिस्तान और चाइना के बीच में, और ये जो है फ्रेंड्स सेपरेट भी करते हैं यहाँ पर तजाकिस्तान को किससे, पाकिस्तान से, ठीक है, पाकिस्तान से तजाकिस्तान को अलग भी कर रहा है, और साथ में कश्मीर भी इसमें आप ऐड कर लो तो वो भी होगा, ठीक है, अलग करता है तजाकिस्तान पाकिस्तान और कश्मीर को भी, ठीक है। तो ये रहा आपका आज का इस क्वेश्चन का राइट आंसर, अफगानिस्तान और चीन के बीच में आपका कॉरिडोर जो वो है वो खान कॉरिडोर। नेक्स्ट बात करूँ क्वेश्चन नंबर नाइन, मुसलमानों के लिए अलग मत, मतदाता दल के लिए किस कांग्रेस अधिवेशन को जाना जाता है? आपके ऑप्शन ए कराची अधिवेशन 1913, ऑप्शन बी बॉम्बे अधिवेशन 1915, ऑप्शन सी लखनऊ अधिवेशन 1916, या फिर ऑप्शन डी कलकत्ता अधिवेशन 1917। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी लखनऊ अधिवेशन 1916। तो 1916 के लखनऊ अधिवेशन में मुस्लिमों के लिए अलग मतदाता दल की व्यवस्था की गई थी। इस अधिवेशन में कांग्रेस के दो दलों यानी कि गर्म दल और नरम दल को वार्ता के लिए एक मंच में लाया गया था और अंबिका प्रसाद मजमूदार इस अधिवेशन में कांग्रेस के अध्यक्ष थे। आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आपने इस प्रश्न का नाम याद रखना है, अंबिका प्रसाद मजमूदार जो थे इस इसके प्रेसिडेंट थे जब आपका ये 1916 में लखनऊ का जो अधिवेशन हुआ। नेक्स्ट में बात करूँ क्वेश्चन नंबर टेन और आज का ये लास्ट क्वेश्चन, महात्मा गांधी ने निम्नलिखित में से किस स्थान पर हरित पुस्तिका जारी की थी? आपके ऑप्शन है कलकत्ता, सूरत, राजकोट या फिर ऑप्शन डी साबरमती। तो इसका राइट, राइट जो आंसर होगा क्वेश्चन नंबर टेन का वो होगा ऑप्शन सी।
राजकोट। तो ब्रिट गांधी जी ब्रिटिश सरकार के विरोध में हरित पत्रिका राजकोट में जारी की थी। तो अगेंस्ट ब्रिटिश गवर्नमेंट जो है महात्मा गांधी ने राजकोट में हरित पत्रिका जारी की थी। अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे सब्सक्राइब सब्सक्राइब भी करें, ठीक है, और शेयर भी जरूर करें। तो फ्रेंड्स, जो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछे उनका आंसर आप comment बॉक्स में दें। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। धन्यवाद।